कि मुंस्कार जे राम जी वह स्वागत है भाया हरो मुंदली मसाला में आज हम बात करें वा राणू मंदल के बारे में यह सम जटने जानाति नंगा राणू मंदल की रिए और नहीं चे 없athan करें लड़ी अभी हाल ही हाल में कि बहुत बड़ी सुपर्स्टार वान नहीं है तो भाईया सुनुवात क्या तो तेस्टेशन की सुनुवात भाईये जे रेलवे स्टेशन पर गाना गा उत्ती और आप लोग विश्वास न करो जे काफी उमर की हैं लगबग देखे से तो यसान लगात 40- हैं और भाईया जब गाना गाती हैं तो इनके पास खावे के लाना भाईया कच्छू खावे भी नहीं रत तो रेलवे स्टेशन पर गाना गाके हैं जो दो-चार रोपाईया कच्छू आदमी देगा तो भाईया उसे खापी वह अपनों गोजारों चला उती अब तुम गाना यह तरीके से बारल भाव बहुत ही ज्यादा लता मंगेश करके उनने ऐसे गाना गाये हैं कि आदमन की बिल्कुत दिलखा चूँ गए तो भाईया बारल भाईया और जाईबात पहुंची अपने इंडिया के बहुत बड़े म्यूजिक डारेक्टर हैं बहुत बड़ जो आओ ना यह तरीके से भाईया अच्छागो है यह तरीके से बाल भाईया बहुत ही जाना घपा घप भी जाए उपे और भाईया यह इतनी बड़ी सुपरेस्टर बन गई हैं अब तो इनके लाए सूर में भी काम कर भी मिल रहो है तो देखो एक सीदी सी बात जाया कि चमक जाए कच्छू देखन नहीं गाया अपन काम करत रहो अपने काम के पिती यही लगन रखो एक ना एक दिन आदमी सफल हो थे सोचो कभां को सोच नहीं सकत्तों कि भाईया बेतनी इतनी बड़ी सुपरश्टार बने हैं इतनी बड़ी सिंगर बने हैं उनकी इतनी सब्सक्राइब करते हैं नहीं करो गए तो जैसे बंदेल करने रमदी